Hello and welcome to all of you, myself Deepak Dewangan. आज मैं आपके सामने एक और नए वीडियो के साथ पेश हुआ हूँ, जिसमें आज हम लोग पढ़ेंगे लिंग निर्धारण या Sex Determination. अलग-अलग एनिमल्स में किस तरह से लिंगों का निर्धारण होता है उसको हम लोग डिटेल में भी इसमें देखेंगे। तो इस वीडियो तक अंतिम तक देखते रहिए और समझने का कोशिश कीजिए कि अलग-अलग एनिमल्स में किस तरह से लिंगों का निर्धारण इसमें होता है। और इसके अंदर हम लोग पढ़ेंगे तिलचट्टे में, चींटियों में, मधुमक्खियों में किस तरह से लिंगों का निर्धारण होता है, साथ ही साथ ह्यूमन में किस तरह से इसका निर्धारण होता है, इन सब के बारे में डिटेल में हम लोग अभी स्टडी इसमें करने वाले हैं। तो देखते हैं इसमें हमारा क्या-क्या आते हैं। तो शुरू करते हैं हमें सेक्स क्रोमोसोम। ये क्या होते हैं इसको पहले हम लोग देख लेते हैं। वे क्रोमोसोम जो एकल अथवा संयुक्त रूप से द्विलिंगाश्री जीवों के में लिंग का निर्धारण करते हैं। ठीक है, ये ऐसे क्रोमोसोम होते हैं जो कि एकल या संयुक्त रूप से जो है द्विलिंगाश्री जीवों में जो है पाया जाता है। द्विलिंगाश्री जीव मतलब होता है जिसमें मेल और फीमेल जो है दोनों अलग-अलग होते हैं, उसको बोलते हैं द्विलिंगाश्री। ठीक है, जैसे कि हमारे पास एनिमल्स है तो उस एनिमल्स में फीमेल अलग रहेंगे, मेल अलग रहेगा, अलग-अलग दोनों का बॉडी रहेंगे, उसमें जो लिंगों का निर्धारण होता है उसको बोलते हैं हमारे में क्या बोलते हैं, यानी कि सेक्स क्रोमोसोम के नाम से इसको जो है वो जाना जाता है, या इसको बोलते हैं एक और नाम होता है, इसको बोलते हैं एलोसोम्स के नाम से इसको जानते हैं। ठीक है, जैसे इंसान के केस में ले तो इंसान में कितना होता है, 23 पेयर होते हैं। तो 23 जो पेयर उसमें क्या होता है, 22 पेयर जो रहता है उसको बोलते हैं ऑटोसोम, और 1 पेयर जो रहता है इसको बोलते हैं सेक्स क्रोमोसोम, या इसी को एलोसोम के नाम से इसको जो है वो जाना जाता है। तो इसको हम अभी हम लोग जो है देखते हैं, पहला इसमें क्या आता है हमारे पास, तो देखते हैं हमारा इसमें विषम अयुग्मजी नर एवं नर विधि, और उसमें क्या रहेगा, मादा आपके एक्स एक्स और जो है वो एक्स वाई रहेंगे। विषम अयुग्मजी मतलब होता है इसमें जो है वो अलग-अलग इसमें जो है वो रहेंगे। ठीक है, ऐसा जैसे कि कोई भी जो जीव होते हैं हमारे पास, तो उसमें जीव में जो है अगर कोई एक ही प्रकार के उसमें क्रोमोसोम है तो क्या हमारा सम युग्मजी है। अगर उसमें कोई दो में से कोई एक अलग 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 है तो वो कहलाएगा हमारे में क्या है, विषम युग्मजी कहलाते हैं। तो इसमें जो हमारा नर होता है कैसा होता है, वो आपके विषम युग्मजी होता है, और जो मादा होता है कैसा होता है, सम युग्मजी, क्योंकि उसमें एक्स एक्स होता है और नर में कैसा होता है, एक्स वाई होता है, तो इसमें वाई जो है वो अलग होता है, इसलिए इसको बोलते हैं विषम युग्मजी या युग्मकी के नाम से इसको जानते हैं। चलिए अब क्या बोलते हैं, यह स्तनियों में पाया जाता है, यह जो है स्तनधारी जो एनिमल्स होते हैं इसमें पाया जाता है। जैसे हमारे पास ह्यूमन और हमारे पास कुछ जो है आपका प्लांट होते हैं जिसको बोलते हैं आपका ऑक्सीनिया, या इसी को बोलते हैं हमारे में मेलाडेरियम ईटीसी में जो है वो पाया जाता है। ठीक है, कॉक्सिनिया और जो है मेलाडेरियम प्लांट है उसमें ये जो है वो पाया जाता है। ठीक है, अधिकतर जो है वो ह्यूमन बीइंग में होते हैं। और उसी तरह से इसमें देखते हैं हमारे पास होमोमॉर्फिक क्या होता है और हेट्रोमॉर्फिक क्या होते हैं, इसको भी देख लेते हैं। तो होमोमॉर्फिक मतलब होता है जिसमें दो chrome X X chromosome are present, जिसमें जो क्या पाए जाएंगे, दो एक्स एक्स क्रोमोसोम होता है, उसको बोलते हैं होमोमॉर्फिक के नाम से जाना जाता है। और उसी तरह से और जिसमें हेट्रोम क्या होता है, जिसमें ए, एक एक्स व दूसरा जो है वाई क्रोमोसोम जो है उसमें प्रेजेंट रहता है, इसको बोलते हैं हमारे में हेटेरोमॉर्फिक के नाम से इसको जो है वो जानते हैं। ठीक है, तो चलिए इसमें देखते हैं। तो ये रहा हमारे पास कुछ इसका डायग्राम है। तो इसमें क्या बोलते हैं, ये ए ए मतलब होता है आपका क्या होता है इसमें, क्या बोलते हैं इसको जी, ऑटोसोम बोलते हैं। ठीक है, ये हमारा क्या है, ऑटोसोम है। और उस तरह से ये जो होता है हमारे में सेक्स क्रोमोसोम है। और उस तरह से यहाँ पर भी क्या है, ये ऑटोसोम है और इसका सेक्स क्रोमोसोम है। ये आपका फीमेल है, ये आपके फीमेल हुआ और ये आपके जो है वो मेल हुए। ठीक है, तो इस तरह से इसमें रहता है। तो फीमेल में क्या है, दो एक्स एक्स क्रोमोसोम है और मेल में क्या है हमारे पास एक एक्स है और दूसरा जो है वाई है। तो दोनों कैसा है, पेरेंट है। तो इसमें से जब इसका फर्टिलाइजेशन इसमें जब होता है तो यहाँ से क्या बाहर निकलेगा, एक टाइम पर कोई एक ही इसमें बाहर निकलता है। ठीक है, फीमेल के बॉडी में क्या होता है, दो एक्स क्रोमोसोम होता है। तो जब एक टाइम पे केवल एक ही एक्स क्रोमोसोम एक्टिव रहता है और जो दूसरा एक्स क्रोमोसोम रहता है वो बॉर बॉडी बनाने का काम इसमें करता है। वो क्या बनाता है, बॉर बॉडी का निर्माण इसमें करते हैं। और जो पहला क्रोमोसोम रहता है वो ही क्या करता है, वो फर्टिलाइजेशन में भाग लेगा और ये जो है वो बार बॉडी के नाम में जो है वो जाना जाते हैं, बार बॉडी का काम वो करते हैं। ठीक है, तो फीमेल से क्या हुआ हमारे पास एक एक्स क्रोमोसोम यहाँ पर आया है। उस तरह से जो है मेल में हमारे पास क्या है, एक एक्स है दूसरा वाई है। तो इसीलिए जो स्पर्म में जो है या तो एक्स वाला रहेगा या तो वाई वाला रहेंगे। ठीक है, उसमें क्या रहेंगे, एक्स वाला रहेगा क्रोमोसोम रहेगा या तो वाई वाले क्रोमोसोम रहेंगे। इसमें हमने दोनों को अलग अलग इसमें लिए हैं। अगर फीमेल का एक्स और मेल का एक्स जब दोनों आपस में मिलते हैं तो क्या बनाता है हमारे में, एक्स एक्स होता है, मतलब जो है फीमेल चाइल्ड का इसमें फॉर्मेशन होता है। अगर उसी तरह से फीमेल के एक्स के साथ मेल के वाई का अगर फ्यूज़न होता है तो यहाँ पर क्या बनाएंगे, आपका एक्स वाई बनेगा, यानी कि मेल चाइल्ड का इसमें फॉर्मेशन जो है वो होता है, ऑफस्प्रिंग का फॉर्मेशन इसमें होता है। तो दोनों कैसा हो सकता है, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट इसमें जो है प्राप्त हो सकता है। तो जैसे कि लड़का होगा या लड़की होंगी, इसका डिटर्मिनेशन कौन करता है, मेल के द्वारा होता है, यानी कि मेल के स्पर्म, मेल के में जो स्पर्म रहता है, स्पर्म के अंदर जो न्यूक्लियर क्रोमोसोम रहता है उसके थ्रू इसमें डिटर्मिनेशन होता है कि मेल होगा कि फीमेल होंगी। ठीक है, इस तरह से। उसके बाद आता है दूसरा नंबर, इसमें एक्स एक्स मादा एवं जो है एक्स ओ नर विधि देखते हैं। इसमें एक्स एक्स मादा और एक्स ओ नर विधि, और इसमें ओ क्यों है उसको भी हम लोग देखेंगे। ठीक है, तो चलिए इसमें अब आते हैं हमारे पास, यह अनेक कीटों लाइक जो है आपको बग्स में, कॉकरोच और ग्रास हॉपर में जो है पाया जाता है। कॉकरोच में, ग्रास हॉपर में जो है वो पाया जाता है। अब देखते हैं इसमें, इसमें मादा में एक्स एक्स व नर में केवल एक्स क्रोमोसोम पाया जाता है। इसमें जो है वाई क्रोमोसोम वो जो है नहीं पाया जाता, जिसके कारण इसे जो है एक्स ओ से जो है प्रदर्शित किया जाता है। मतलब इसमें जो है वो वाई क्रोमोसोम इसमें नहीं होता है, इसलिए जो है इसमें क्या लिखते हैं, ओ या जीरो इसमें जो है वो लिखा जाता है, ठीक है। तो ये रहा हमारे पास। तो क्या यहाँ पर टू ए मतलब होता है वही ऑटोसोम है। तो अब फीमेल के पास कितना है आपके पास, दो एक्स एक्स है, और मेल के पास कितना है हमारे पास, एक ही एक्स है, ये तो एब्सेंट है, वाई तो इसमें एब्सेंट है। अगर इसमें फर्टिलाइजेशन होता है तो सेम उसी तरह से होगा, यहाँ से आपके जो है वो एक एक्स क्रोमोसोम बाहर आएगा, और ठीक है, और इस तरह से यहाँ से दोनों बाहर आएंगे। अगर फीमेल का एक्स और मेल का एक्स अगर इसमें मिलता है तो क्या बनाएंगे, इसमें फीमेल चाइल्ड का इसमें जो है वो फॉर्मेशन होगा, यानी कि फीमेल सॉरी फीमेल का इसमें फॉर्मेशन होगा। और उसी तरह से अगर इसे फीमेल के एक्स और मेल के जो है वो केवल ओ के साथ इसमें अगर फ्यूजन होता है तो यहाँ पर क्या बनाएगा, वो मेल का इसमें फॉर्मेशन होता है, ठीक है। तो इस तरह से इसमें जो है वो फॉर्मेशन इसका होता है, किसका, आपके बग्स का, कॉकरोच का और ग्रास हॉपर में होता है। फिर तीसरा आता है हमारे पास विषम युग्मकी मादा विधि, है ना। और उस तरह से जो है आपका क्या होगा, नर जो रहेंगे सम युग्मकी रहेगा और मादा जो है वो विषम युग्मकी रहेंगे। अर्थात मादा कैसा रहेगा, अब अलग रहेंगे। तो मादा में जो क्रोमोसोम होगा वो कैसा रहेगा, जेड और डब्ल्यू के रूप में रहेंगे। उस तरह से जो नर होगा उसमें जेड जेड इसमें रहेगा, यानी कि वो दोनों इसमें सेम रहेंगे। तो यहाँ पर इसमें देखते हैं, ये हमारा फीमेल है, ये हमारा मेल है, ठीक है। तो फीमेल में हमारे पास क्या है, जेड और डब्लू है। तो उसी तरह से हमने जब दोनों को बाहर निकाले, फिर यहाँ से क्या हुआ हमारे पास, ये जो मेल है इसमें क्या है, जेड जेड है, तो एक क्या होगा यहाँ से बाहर आएगा, ये दोनों सेम है इसलिए एक यहाँ से क्या होगा बाहर आएंगे। अब उस तरह से इसमें जो है वो बार बॉडी का इसमें फॉर्मेशन नहीं होता है, ठीक है, आपको ध्यान रहे इसमें बार बॉडी का फॉर्मेशन इसमें नहीं होगा। तो अब इसमें क्या होगा, जब मेल का जेड और फीमेल का जेड जब आपस में मिलेगा तो क्या बनाएंगे आपका जो है इसमें जेड जेड आने की जो है आपका मेल का इसमें जो है वो फॉर्मेशन होगा। तो यह बनेगा हमारे में मेल बनाएंगे। और उसी तरह से अगर फीमेल के जेड, फीमेल के डब्लू और उसी तरह से जो हमारे पास मेल का जेड होता है वो जब यहाँ से आपस में मिलेंगे तो ये बनाएंगे हमारे पास जो है वो फीमेल का इसमें फॉर्मेशन वो होता है। तो कुछ इस तरह से इसमें फॉर्मेशन और डेवलपमेंट होते हैं, ठीक है। इसके बाद आता है हमारे में चौथा नंबर जेड ओ मादा एवं जो है जेड जेड नर विधि, मतलब ये भी कैसा होगा, विषम युग्मजी मादा इसमें भी रहेंगे। तो ये जो है आपका किसमें किसमें पाया जाता है, आपका तितली में होता है, मॉथ में जो है पाया जाता है, तितली और मॉथ में पाया जाता है। हमारे में क्या है, जो फीमेल रहेगा जेड ओ रहेंगे और जो नर रहेगा वो जेड जेड इसमें जो है वो सेक्स क्रोमोसोम इसमें पाया जाता है, ठीक है। तो बोलते हैं मादा तितली में केवल एक लिंग गुणसूत्र यानी कि क्या पाया जाता है, जेड ओ होता है, यानी कि जेड ही होता है इसमें, और नर में जो है केवल क्या पाया जाता है, जेड जेड इसमें जो है वो पाया जाता है। तो उसमें किस तरह से होता है इसको भी देखते हैं। तो अब इसके बाद आएगा हमारे में, ये रहा हमारे में क्या है, जेड ओ है, तो इसमें भी क्या होगा, दोनों बाहर आएंगे, इधर एक तरफ जेड रहेगा, एक तरफ जो है वो ओ रहेंगे। फिर उसके बाद यहाँ से क्या निकलेगा, जेड आएगा मेल से। फिर दोनों का अगर फ्यूजन यानी कि फीमेल का ये फीमेल है मेल, ठीक है, अगर फीमेल के जो है जेड और मेल के जेड अगर दोनों आपस में फ्यूज हो जाते हैं तो कैसा हो जाएगा हमारे पास जो है मेल का इसमें फॉर्मेशन होगा। अगर फीमेल का ओ और यहाँ पर जो है मेल का जेड अगर फ्यूज हो जाता है तो हमारे पास जेड ओ मतलब जो है फीमेल का इसमें फॉर्मेशन ऑफ स्प्रिंग का फॉर्मेशन इसमें जो है वो होता है, ठीक है, कुछ इस तरह से। अब उसके बाद आता है हमारे में मेन इसका आता है द्विगुणित मादा एवं अगुणित नर विधि। द्विगुणित होगा मतलब कि मेल में जो रहेगा केवल एक ही क्रोमोसोम होगा, और द्विगुणित मादा मतलब मादा कैसा रहेगा, द्विगुणित रहेगा, यानी कि डिप्लॉयड रूप में वो रहेगा। तो इसमें किस तरह से इसमें लिंगों का निर्धारण होता है इसको हम लोग देखेंगे। तो इसके लिए जो हमारे पास एनिमल्स आते हैं उसमें इसमें इसके लिए जो है हमारे पास किस कौन कौन से जीवों में होता है, तो ये होता है आपके हनी बी होता है, आपके एंट्स होते हैं और वॉप्स में जो है वो पाया जाता है, ठीक है। हनी बी मतलब मधुमक्खी और एंट्स मतलब होता है आपका चींटियाँ और विप्स मतलब होता है पतंगा, ठीक है। तो इसमें जो है पाए जाते हैं। तो कभी आपको एग्जाम अगर पूछ दिया जाए कि द्विगुणित मादा एवं जो अगुणित नर अविधि जो है किस में पाया जाता है, तो अधिकतर आपको याद रखना है, सीधा बोल देना इंसेक्टा में पाया जाता है, इंसेक्टा में जो है पाया जाता है, ठीक है, क्योंकि अधिकतर क्या है ये पूरे इंसेक्टा में ही रहता है, तो इंसेक्टा में ही जो है पाया जाने वाला रहता है, ठीक है। इंसेक्टा के जो कुल होते हैं उसमें जो है पाया जाता है। तो इसमें जो डिप्लॉयड रहेगा वो कौन रहेंगे, फीमेल रहेगा, और हेप्लॉयड रहेंगे आपका मेल, जो इसमें हेप्लॉयड वो रहता है। तो इसे किस तरह से होते हैं इसको भी समझते हैं। देख रहे हैं अभी हनी बी का देख रहे हैं, ठीक है। तो हनी बी का एक ऐसा है एग है, अगर एग जो है हमारे पास क्या आता है फर्टिलाइज और अनफर्टिलाइज हो रहा है, तो फर्टिला अनफर्टिलाइज अगर उसमें होता है तो ये क्या बनाते हैं, मेल का या ड्रोन का इसमें फॉर्मेशन होता है। मेल को क्या बोलते हैं, ड्रोन बोलते हैं। तो देखिए जो मधुमक्खियाँ होते हैं उसमें तीन प्रकार के होते हैं, एक होता है ड्रोन होते हैं, वर्कर और क्वीन, तीन प्रकार के उसमें पाया जाता है, ठीक है। तो इसी तरह से हमारे पास अगर उसका जो अंडा रहते हैं, एग रहता है, वो अनफर्टिलाइज होता है तो उससे क्या निकलेगा हमारे पास, मेल का फॉर्मेशन होता है। उस अंडे में निषेचन नहीं होगा तो हमारे पास क्या बनेगा, मेल का फॉर्मेशन इसमें होता है। अगर फर्टिलाइज यानी कि जो अंडे हैं, तो इस अंडे में ये स्पर्म हमारे पास है, तो इसमें अगर वो फर्टिलाइज हो जाता है तो क्या बन जाएगा हमारे पास, डिप्लॉयड बन जाएगा, टू एन हो जाएंगे। और यहाँ से भी क्या बनते हैं, दो लार्वा का इसमें फॉर्मेशन होता है। फीमेल के क्या बनते हैं यहाँ पर, दो लार्वास के इसमें फॉर्मेशन होता है। कुछ इस तरह से हमारे पास लार्वा बनते हैं। तो एक जो हमारे पास लार्वा रहता है वो क्वीन का फॉर्मेशन करते हैं और दूसरा जो लार्वा रहते हैं वो वर्कर का इसमें फॉर्मेशन करते हैं। और जो क्वीन होते हैं वो रॉयल जेली को एकत्रित करते हैं और जो वर्कर होते हैं नॉट रॉयल जेली को एकत्रित ये जो है वो करते हैं। अब ये रॉयल जेली क्या होते हैं, क्वीन क्या होता है, वर्कर क्या होते हैं, ड्रोन क्या होते हैं, इसको अभी हम लोग देखते हैं थ्योरी में हमारा। तो सबसे पहले आता है हमारे पास ड्रोन, तो बोलता है अनफर्टिलाइजेशन के थ्रू जो है ग्रोथ होता है, यह हमेशा जो है हैप्लॉइड रहता है, यह हमेशा कैसा रहता है, हैप्लॉइड रहता है और अनफर्टिलाइजेशन के थ्रू इसमें ग्रोथ जो है वो होता है। तो सीधे अंडे से जो है वो जब उसमें निषेचन नहीं होता है तो सीधे वहाँ जो है मेल का या ड्रोन का इसमें फॉर्मेशन हो जाता है। फिर उसके बाद आता है हमारे में फीमेल में देखते हैं तो फीमेल में क्वीन आते हैं, क्वीन मतलब रानी, ठीक है। तो फर्टिलाइजेशन के बाद, बाद बने लार्वा से क्वीन का फॉर्मेशन होता है। जब उस अंडे में फर्टिलाइजेशन हो जाता है तो उस अंडे में फर्टिलाइजेशन होने के बाद उसमें जो लार्वा बनेगा तो उस लार्वा से जो दो लार्वा थे हमारे पास, तो पहले जो लार्वा रहेगा उससे क्वीन का फॉर्मेशन होता है, जो रॉयल जेली पे जो है फीड करती है। रॉयल जेली पे क्या करते हैं, फीड करते हैं। मतलब रॉयल जेली का अर्थ होता है जो कहाँ से होता है आपका फूलों का शुद्ध रस होता है, फूल वगैरह जो होते हैं उसका जो शुद्ध रस रहता है उसको बोलते हैं हमारे में रॉयल जेली के नाम से जानते हैं, या शुद्ध रस, शुद्ध क्या बोलते हैं उसी को, शुद्ध शहद या हनी के नाम से उसको जो है वो जाना जाता है, ठीक है। जो एक प्रकार का कैसा होता है, फूलों का ही एक शुद्ध रस होता है जो क्वीन अपने छत्ते में उसको एकत्रित करके उसी को खाती है, ठीक है। उसी को क्या करती है, वो खाती है। और जो रानी होती है वो केवल अंडे देने वाले होते हैं। रानी क्या करता है, केवल अंडे देने वाले होते हैं, उसका और कोई काम नहीं होता है, वो केवल अंडे देने का काम जो है वो करती है। ना वो घूमने वाले होते हैं ना और कुछ नहीं, अपने जो आ, रस होते हैं यानी कि फूलों के जो होते हैं रस, उसको लेकर जो है अपने छत्ते पर ही वो रहती है, कहीं नहीं जाती। इसलिए तो वो क्या है, वो रानी है, नाम से ही उसका क्या है, रानी यानी क्वीन, वो कहीं नहीं जाने वाली, सब पर हुक्म चलाने वाली और केवल अंडे देने का काम करने वाले जो है वो होते हैं, ठीक है।
अब आता है एक और हनी था हमारे पास, क्या है, वर्कर हनी बी, ठीक है। वर्कर बी जो रहता है उसको देखते हैं तो फर्टिलाइजेशन के बाद बना दूसरा लार्वा होता है, ठीक है। फर्टिलाइजेशन के बाद जो बना क्या होता है, एक दूसरा लार्वा होता है जो सिर्फ शहद स्टोर करने का काम जो है वो करते हैं। सिर्फ क्या करते हैं वो शहद के स्टोर करने वाले ही होते हैं। वर्कर मतलब कि काम करने वाले ही, तो उसका काम क्या होता है, केवल शहद का जो है एकत्रीकरण करना, बाहर से घूम घूम कर वो जो है वो शहद का एकत्रीकरण करते हैं। और इसी को हम लोग जो है देखते हैं, जो जो घूमने वाले होते हैं इधर उधर जो घूमते घूमते रहते हैं, वही हमारा क्या होता है, वर्कर भी होता है या वर्कर हनी भी होते हैं जो कि घूमते हैं। और घूमने के साथ साथ हमको क्या करते हैं, काटने वाले भी होते हैं। इसी के थ्रू हमको जो है वो जहरीला इसका जो डंक जो है लगता है, ये जो है काटने वाले होते हैं। और यह जो है वो स्टेराइल नेचर का होता है। स्टेराइल मतलब होता है ये अंडे नहीं देने सकते, उसको बोलते हैं स्टेराइल। स्टेराइल मतलब और हो सकता है अंडे नहीं दे सकते, बच्चे नहीं दे सकते, उसको बोलते हैं स्टेराइल के नाम से उसको जो है वो जाना जाता है, ठीक है। तो जो वर्कर भी होता है वो घूमने वाले होते हैं, बाहर की ओर जो घूम घूम कर जो है अलग-अलग जगहों से जो शहद के लिए आ, क्या बोलते हैं जेली होता है उसको एकत्रित करके वो जो है वो लाते हैं और उसको एक स्टोर वो जो है वो करते हैं, लेकिन कोई भी प्रकार के फर्टिलाइजेशन में जो है वो भाग नहीं लेता है, ठीक है। तो ये रहा आज का हमारा जो है Sex Determination. I hope कि आपको समझ में आया होगा। अगर नहीं आया है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं आपको समझाने का फिर से कोशिश करूँगा। तो आज के लिए इतना ही, देखते रहिए हमारा YouTube Channel. धन्यवाद, thank you.